हेलो दोस्तों, welcome to online study point. तो दोस्तों, यदि आप railway group D एग्जाम की तैयारी करें तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूँ General science के मोस्ट इंपॉर्टेंट 1000 क्वेश्चन। आप सबको बता दूं दोस्तों कि railway group D एग्जाम में 30 क्वेश्चन जो है General science के पूछे जाएंगे। तो ये पूरा वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है यदि आप railway exam group D exam की तैयारी करें जो 17 सितंबर से स्टार्ट होने जा रहे हैं। तो इस पूरा वीडियो को आप ध्यान से देखिए और ये ऐसे क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो बार बार पूछे जाते हैं Railway एग्जाम में, साथ ही साथ ये पिछले वर्षों में कई बार रिपीट हुए हैं। तो बार बार पूछे जाने वाले सेलेक्टेड क्वेश्चन है और ये ऑनलाइनर क्वेश्चन है, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप 17 सितंबर से एग्जाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा बहुत ध्यान से देखिएगा। और मैंने अभी जो देखा है एलपी के एग्जाम हुए हैं Railway के, उनमें इसी तरह के सरल प्रश्न पूछे गए, इसलिए ये कोई नहीं बोलेगा कि सरल प्रश्न है। सरल प्रश्नों को इग्नोर नहीं करना है, बहुत ही सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, बहुत बेनिफिशियल और हेल्पफुल होगा। तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिएगा, इसको इग्नोर मत करिएगा। यदि आप railway group D एग्जाम, इसके अलावा सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, और दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy लर्निंग के प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी क्लिक करके फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर बनाए गए करंट अफेयर्स की वीडियोज़ बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें मेरे चैनल पर तो वीडियो को Subscribe, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको डेली इसी तरह की Railway एग्जाम से रिलेटेड और सभी एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ मिलती रहे। और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। और वीडियो यदि अच्छी लगे तो हौसला और उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए एक Like जरूर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, एक अश्व शक्ति बराबर होता है, जिसका राइट आंसर है 746 वाट के, ठीक है। एक अश्व शक्ति कितने बराबर होता है? 746 वाट के। और ये क्वेश्चन Railway एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, जल का घनत्व अधिकतम तथा न्यूनतम होता है। तो जल का घनत्व अधिकतम तथा आयतन न्यूनतम कब होता है? ये होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है, 4 डिग्री सेल्सियस पर। अगला क्वेश्चन है, पदार्थ का लघुत्तम अंश क्या है? तो पदार्थ का लघुत्तम अंश है क्वार्क। पदार्थ का लघुत्तम अंश क्या है? क्वार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेंस की क्षमता का मात्रक है, इसका आंसर हो जाएगा डायोप्टर। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? डायोप्टर, ठीक है। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? डायोप्टर। तो ये जो वन लाइनर क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट रिवीजन के लिए, ठीक है। और 17 तारीख से एग्जाम है आप सबके, तो इसको जरूर देखिएगा आप। अगला, इंद्रधनुष के बीच का रंग कैसा होता है? इसका राइट आंसर है हरा। इंद्रधनुष के बीच का रंग कैसा होता है? इसका उत्तर हो जाएगा हरा। अगला क्वेश्चन, रंग का प्रकीर्णन निर्भर करता है, उत्तर है तरंग दैर्ध्य पर। रंग का प्रकीर्णन निर्भर करता है तरंग दैर्ध्य पर। अगला क्वेश्चन है, रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है, इसका उत्तर हो जाएगा वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से छोटा। रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से छोटा। मैं आपको बता दूं कि जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूं आपको, ये सेम टू सेम हूबहू यही क्वेश्चन आपके Railway एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए ये जो क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
अगला ये इंद्रधनुष बनता है, इसका राइट आंसर है सूर्य के ठीक विपरीत। इंद्रधनुष बनता है सूर्य के ठीक विपरीत बनता है। नेक्स्ट है विद्युत फ्यूज का मिश्रण होता है, उत्तर है तांबा, टिन तथा सीसा का। ठीक है, विद्युत फ्यूज मिश्रण होता है किसका? तांबा, टिन तथा सीसा का। विद्युत फ्यूज मिश्रण तांबा, टिन तथा सीसा का। अगला क्वेश्चन है सूर्य प्रकीर्णन के कारण अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है, उत्तर है काला। सूर्य प्रकीर्णन के कारण अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? काला। और आप मेरे साथ जो तो याद भी करते चलिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ आप ध्यान से सुनिएगा, मेरे साथ याद करते चलिए ताकि आपको रिवीजन हो जाए और फटाफट याद भी हो जाए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, समुद्र का जल नीला दिखाई देता है, इसका उत्तर है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। ठीक है, समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। अगला क्वेश्चन है वायु का बुलबुला जल में कैसा व्यवहार करता है? इसका उत्तर है अवतल लेंस की भांति। वायु का जो बुलबुला है जल में व्यवहार करता है अवतल लेंस की भांति। ठीक है, अब कुछ लोग बोलते हैं कि सर आप बहुत सरल क्वेश्चन बताते हैं, ये जो तो नहीं पूछा जाता। तो मैं आपको बता दूँ अभी Railway के एलपी एग्जाम हो रहे थे उसमें जो तो सरल प्रश्न ही पूछे जा रहे थे, इसलिए आप सरल प्रश्नों को, ईजी क्वेश्चन को इग्नोर नहीं करेंगे। ईजी क्वेश्चन हम कई बार गलत कर देते हैं, छोटी सी मिस्टेक कर देते हैं तो एक नंबर दो नंबर की मिस्टेक हमारी जो तो बहुत भारी पड़ जाती है। इसलिए ईजी क्वेश्चन को आप बिल्कुल रिवीजन कर लीजिए, आपको जो तो कंठस्थ हो जाएगा। जितनी बार आप रिवीजन करें उतना बेहतर होगा आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तारों के टिमटिमाने का कारण क्या है? तो इसका उत्तर है प्रकाश का अपवर्तन। तारों के टिमटिमाने का कारण क्या है? प्रकाश का अपवर्तन होता है। अगला क्वेश्चन है हीरा का चमकना तथा मृग मरीचिका बनने का कारण क्या है? उत्तर है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। हीरा का चमकना तथा मृग मरीचिका बनने का कारण क्या होता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला क्वेश्चन है केंडला मात्रक है, उसका उत्तर है ज्योति तीव्रता का। केंडला किसका मात्रक होता है? ज्योति तीव्रता का। नेक्स्ट क्वेश्चन है भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? उत्तर है छत्तीस हज़ार किलोमीटर। भूस्थिर भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? छत्तीस हज़ार किलोमीटर। दोस्तों मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि यदि आप Railway Group D एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा जो है तो एक Pdf बुक तैयार की गई है जो कि मात्र तीस रुपये की है और उसमें सारे जो है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर किए गए हैं, पूरे क्वेश्चन बैंक दिए हैं जो Railway रिवीजन की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। Science, current affairs, maths, reasoning के क्वेश्चन दिए गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं, बहुत महत्वपूर्ण बुक है। ठीक है, तो एक बार देख लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बल्ब का फिलामेंट बना होता है तो इसका उत्तर है टंगस्टन का। बल्ब का फिलामेंट बना होता है किसका? टंगस्टन का। नेक्स्ट है सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है, उत्तर है नाभिकीय संलयन। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? नाभिकीय संलयन। अगला क्वेश्चन है रेडियो सक्रियता का मात्रक है, उत्तर है क्यूरी का। रेडियो सक्रियता का मात्रक किसका है? क्यूरी का। ठीक है, रेडियो सक्रियता मात्रक क्यूरी का। अगला क्वेश्चन है रॉकेट की गति आधारित है, उत्तर है संवेग के संरक्षण सिद्धांत पर। जो रॉकेट की गति आधारित होती है दोस्तों वो होती है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। अगला क्वेश्चन है मूल रंग प्राइमरी कलर्स कौन कौन से हैं? तो यह है नीला, लाल तथा हरा। प्राइमरी कलर, ये मूल रंग जो होते हैं कौन कौन से? नीला, लाल तथा हरा। नेक्स्ट है कि सेक्सटेंट का प्रयोग किया जाता है, इसका उत्तर ऊंचाई मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है निकट दृष्टि दोष दूर किया जाता है, उत्तर है अवतल लेंस का प्रयोग कर। निकट दृष्टि दोष दूर किया जाता है अवतल लेंस का प्रयोग कर।
अगला क्वेश्चन, दीर्घ दृष्टि दोष दूर किया जाता है, उत्तर है उत्तल लेंस का प्रयोग कर, ठीक है। जो निकट दृष्टि दोष दूर किया जाता है अवतल लेंस का प्रयोग कर, और दीर्घ दृष्टि दोष दूर किया जाता है उत्तल लेंस का प्रयोग कर। वीडियो आप पूरा फुली कंसंट्रेशन के साथ देखिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन बता रहा हूँ ईजी ज़रूर है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और यदि आप Facebook page हमारा Like नहीं है तो जल्दी से Like कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत सारे नोट्स देता हूँ Railway से रिलेटेड। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, यदि आपको इसकी पीडीएफ फाइल चाहिए, जो दे रहा हूँ वीडियो, इसकी पीडीएफ फाइल आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यदि आपके पास टेलीग्राम नहीं है, प्ले स्टोर से टेलीग्राम अभी से जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें लिंक में क्लिक करके आप हमारा चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, उत्तर है नाभिकीय विखंडन पर। परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है नाभिकीय विखंडन पर। अगला बिजली के बल में प्रयोग होता है, उत्तर है अक्रिय गैस का। बिजली बल में प्रयोग होता है अक्रिय गैस का। अगला है ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है, उत्तर है ठोस में। ध्वनि का वेग सर्वाधिक किसमें होता है? ठोस में। फिर है ध्वनि की गति धीमी होती है हवा में, ठीक है। ध्वनि की जो गति धीमी होती है होती है हवा में, और जबकि ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है ठोस में। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? तो ऊर्जा का एसआई मात्रक है जूल। ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल। अगला हाइड्रोजन बम आधारित है, उत्तर नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर। हाइड्रोजन बम आधारित है नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर। अगला क्वेश्चन, जल का सर्वाधिक शुद्ध रूप है, उत्तर है वर्षा का जल। जल का सर्वाधिक शुद्ध रूप है वर्षा का जल। अगला क्वेश्चन, ग्रीन हाउस प्रभाव गैस है, उत्तर है कार्बन डाइऑक्साइड। ग्रीन हाउस प्रभाव गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, दाढ़ी बनाने तथा आंख नाक कान की जांच में प्रयोग होता है, उत्तर है अवतल दर्पण का, ठीक है। दाढ़ी बनाने, आंख नाक कान की जांच में प्रयोग होता है अवतल दर्पण का। अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय विखंडन में प्रयुक्त होता है, उत्तर है यूरेनियम। नाभिकीय विखंडन में प्रयुक्त क्या होता है? यूरेनियम होता है। अगला है, चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के मान का एक बटे छः भाग होता है, ठीक है। चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के मान का एक बटे छः भाग होता है। अगला क्वेश्चन है, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है, उत्तर है पारा। अगला क्वेश्चन है, सुराही का पानी ठंडा होता है, उत्तर है वाष्पीकरण के कारण, ठीक है। सुराही का पानी ठंडा क्यों होता है? वाष्पीकरण के कारण। दोस्तों मैं इस वीडियो में आपके लिए एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा हूं, क्योंकि ये केवल रिवीजन की दृष्टि से, रिवीजन के उद्देश्य से है, जो कि आपके एग्जाम के लिए फटाफट रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन बिल्कुल नहीं करूँगा, ऑनलाइनर क्वेश्चन है ये। अगला है, विद्युत धारा मापी जाती है, उत्तर है अमीटर से। विद्युत धारा मापी जाती है अमीटर से। नेक्स्ट है, अदिश राशियाँ हैं, उत्तर है कार्य, ऊर्जा, ताप, समय तथा चाल। अदिश राशियाँ कौन कौन सी हैं? कार्य, ऊर्जा, ताप, समय तथा चाल। नेक्स्ट है, सदिश राशियाँ हैं, उत्तर है त्वरण, बल, विस्थापन तथा संवेग। सदिश राशि कौन कौन सी? त्वरण, बल, विस्थापन तथा संवेग। अगला सबसे अधिक तथा सबसे कम तरंग दैर्ध्य होती है, उत्तर है लाल तथा बैगनी रंग की। सबसे अधिक होती है तरंग दैर्ध्य लाल की, तो सबसे कम तरंग दैर्ध्य होती है बैगनी रंग की। नेक्स्ट है, सर्वाधिक प्रत्यास्थ पदार्थ कौन सा है? उत्तर हो जाएगा स्टील। सर्वाधिक प्रत्यास्थ पदार्थ कौन सी? स्टील। अगला क्वेश्चन है, सबसे कठोर धातु है, सबसे कठोर धातु है प्लेटिनम, ठीक है, सबसे कठोर धातु प्लेटिनम है।
अगला क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ कहलाता है। उत्तर है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। शुष्क बर्फ क्या कहलाता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट है, परमाणु के नाभिक में रहते हैं। उत्तर प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन। परमाणु के नाभिक में क्या रहते हैं? प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन। नेक्स्ट है, बर्तनों में कलई के लिए उपयोग होता है। उत्तर है अमोनियम क्लोराइड का। बर्तनों में कलई के लिए किसका उपयोग होता है? अमोनियम क्लोराइड का। अगला है, पटाखों में हरा रंग होता है। उत्तर है बेरियम के कारण। ठीक है, पटाखों में जो हरा रंग होता है किसके कारण होता है? बेरियम के कारण। नेक्स्ट है, नॉन स्टिक के बर्तनों की परत बनी होती है। उत्तर है टेफ्लॉन की। नॉन स्टिक के बर्तनों की परत बनी होती है टेफ्लॉन की। नेक्स्ट है, वायुमंडल में नहीं पाए जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है? उत्तर है रेडॉन। वायुमंडल में नहीं पाए जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है? रेडॉन है। अगला क्वेश्चन है, गुब्बारों में उपयोग होता है। उत्तर है हीलियम गैस का। गुब्बारों में किसका उपयोग होता है? हीलियम गैस का। अगला है, फोटोग्राफी में उपयोग होता है। उत्तर है सिल्वर ब्रोमाइड का। फोटोग्राफी में उपयोग किसका होता है? सिल्वर ब्रोमाइड का। अगला क्वेश्चन है, जल की अस्थायी कठोरता का कारण है। उत्तर है कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट का घुले रहना। ठीक है, जल की अस्थायी कठोरता का कारण क्या होता है? कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट का घुले रहना जल के अस्थायी कठोरता का रीजन होता है। अगला क्वेश्चन है, पानी की स्थायी कठोरता दूर की जाती है। उत्तर है पोटेशियम क्लोराइड द्वारा। ठीक है, पानी की जो स्थायी कठोरता है उस किसके द्वारा दूर की जाती है? पोटेशियम क्लोराइड द्वारा। अगला क्वेश्चन, लोहे को जंग से बचाने के लिए चढ़ाई जाती है। उत्तर है जिंक की परत। लोहे को जंग से बचाने के लिए किसकी परत चढ़ाई जाती है? जिंक की परत। फिर नेक्स्ट है, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है। उत्तर है चांदी। ठीक है, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या है? चांदी है। अगला क्वेश्चन है, कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग में लाया जाता है। उत्तर है सिल्वर आयोडाइड। कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग में लाया जाता है सिल्वर आयोडाइड। अगला क्वेश्चन है, लोहा, निकेल तथा क्रोमियम की मिश्रित धातु है। उत्तर है स्टेनलेस स्टील की। ठीक है, लोहा, निकेल एवं क्रोमियम मिश्रित धातु किसकी है? स्टेनलेस स्टील की। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हड्डियों और दांतों में उपस्थित रहता है। उत्तर है कैल्शियम फॉस्फेट। हड्डियों और दांतों में उपस्थित रहता है कैल्शियम फॉस्फेट। अगला क्वेश्चन है, सोल्डर यानी टाँका जो मिश्रण है यह है सीसा एवं टीन का। सोल्डर मिश्रण है टाँका एवं का, सीसा एवं टीन का। नेक्स्ट है, शुद्धतम सोना की शुद्धता होती है। उत्तर है चौबीस कैरेट। अगला प्रश्न है, क्वार्ट्ज में होता है। उत्तर है सिलिकॉन और ऑक्सीजन। अगला क्वेश्चन है, लोहे का सबसे शुद्धतम रूप है। उत्तर है पिटवा लोहा। लोहे का सबसे शुद्धतम रूप होता है पिटवा लोहा। अगला क्वेश्चन है, सबसे कठोर पदार्थ है। उत्तर है हीरा। सबसे कठोर पदार्थ क्या है? हीरा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्राकृतिक रबर रबर का बहुलक होता है। उत्तर है आइसोप्रीन का। प्राकृतिक रबर बहुलक किसका होता है? आइसोप्रीन का। अगला क्वेश्चन है, मानव द्वारा संश्लिष्ट पहला रेशा था। उत्तर है नायलॉन। ठीक है, मानव द्वारा संश्लिष्ट पहला रेशा कौन था? नायलॉन था। अगला क्वेश्चन है, सबसे उत्तम कोयला है। उत्तर है एंथ्रासाइट। इसमें 96 परसेंट कार्बन होता है। ठीक है, सबसे उत्तम कोयला कौन सा होता है? एंथ्रासाइट। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये प्रश्न जो है बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं, सभी एग्जाम में। नेक्स्ट, सबसे हल्की धातु है। उत्तर है लिथियम। सबसे हल्की धातु कौन सी है? लिथियम है। अगला क्वेश्चन है, कांसा मिश्र धातु है। उत्तर है तांबा व टिन का। ठीक है, कांसा मिश्र धातु है तांबा व टिन की। नेक्स्ट है, पीको सेकंड बराबर होता है। उत्तर है टेन की पावर ट्वेल्व सेकेंड। नेक्स्ट है, फलों को पकाने के लिए प्रयोग की जाती है, इसका आंसर है एसिटिलीन गैस का। फलों को पकाने के लिए प्रयोग की जाती है एसिटिलीन गैस का। नेक्स्ट है, लोहे को इस्पात में बदलने के लिए प्रयोग किया जाता है, उत्तर है निकेल धातु। लोहे को इस्पात में बदलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? निकेल धातु का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन की खोज किसने की थी? उत्तर है फंक ने 1911 ईस्वी में, ठीक है। विटामिन की खोज किसने की थी? फंक ने की थी 1911 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास अवरुद्ध होता है, उत्तर है थायरॉक्सिन की कमी से, ठीक है। बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास अवरुद्ध होता है थायरॉक्सिन की कमी से। अगला क्वेश्चन है, रक्तचाप मापने वाला यंत्र है, उत्तर है स्फेग्नोमैनोमीटर। रक्तचाप मापने वाला यंत्र क्या है? स्फेग्नोमैनोमीटर। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य सुन नहीं सकता है, इसका उत्तर है पराश्रव्य तरंगे। मनुष्य सुन नहीं सकता कौन से तरंगे? पराश्रव्य तरंगे। अगला क्वेश्चन है, श्वेत रक्त का औसत जीवन काल कितना होता है? जिसका उत्तर है एक से चार दिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में नाइट्रोजन कितने परसेंट होती है? उत्तर है सेवेंटी एट परसेंट, ठीक है। वायुमंडल में नाइट्रोजन कितने परसेंट होती है? Seventy eight percent. अगला क्वेश्चन है, स्थायी तथा अस्थायी कठोरता दूर की जाती है, उत्तर है सोडियम कार्बोनेट से। स्थायी तथा अस्थायी कठोरता दूर की जाती है सोडियम कार्बोनेट से। अगला क्वेश्चन है, जल में स्थायी कठोरता का कारण है, उत्तर है कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट का घुले रहना। जल में स्थायी कठोरता का कारण क्या है? कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट का घुले रहना। नेक्स्ट है, कैमरा, दूरबीन के लेंस, विद्युत बल्ब तथा धूप चश्मा में प्रयोग होता है, उत्तर है फ्लिंट कांच का, ठीक है। कैमरा, दूरबीन के लेंस, विद्युत बल्ब तथा धूप के चश्मे में प्रयोग होता है किसका? फ्लिंट कांच का। अगला क्वेश्चन है, पारा, तांबा तथा एल्यूमिनियम के प्रमुख अयस्क हैं, तो इसका राइट आंसर है सिनेबार, ठीक है। पारा जो है सिनेबार का, तांबा जो है तो क्यूप्राइट का, एल्यूमिनियम जो है तो बॉक्साइट का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कैल्शियम, पोटेशियम, कैडमियम के प्रमुख अयस्क हैं, उत्तर है, तो इसका उत्तर है डोलोमाइट, नाइटर तथा ग्रेनोकाइट, ठीक है। कैल्शियम का है डोलोमाइट, पोटेशियम का है नाइटर तथा कैडमियम का है ग्रेनोकाइट। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस मिश्रण है, प्राकृतिक गैस मिश्रण है ब्यूटेन एवं प्रोपेन का, ठीक है। प्राकृतिक गैस मिश्रण किसका? ब्यूटेन एवं प्रोपेन का। अगला क्वेश्चन है, एलपीजी में गंध के लिए मिलाया जाता है, इसका उत्तर है सल्फर के यौगिक मिथाइल मार्केप्टन। एलपीजी में गंध के लिए मिलाया जाता है सल्फर के यौगिक मिथाइल मार्केप्टन। अगला क्वेश्चन है, सेल्यूलोज से बना कृत्रिम रेशा कहलाता है, इसका उत्तर है रेयान। सेल्यूलोज से बना कृत्रिम रेशा क्या कहलाता है? रेयॉन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हीरा का आपेक्षिक घनत्व तथा अपवर्तनांक होता है, इसका उत्तर है क्रमशः 2.2 और 2.42। अगला क्वेश्चन है, सामान्य ताप एवं दाब पर विभिन्न गैसों के एक ग्राम का अणु का आयतन कितना होता है? उत्तर है बाईस दशमलव चार लीटर। फिर अगला क्वेश्चन है, एक मोल बराबर कितना होता है, जिसका उत्तर है six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एवोगैड्रो संख्या। अगला क्वेश्चन है, बर्फ का द्रवणांक एवं हिमांक कितना होता है? तो बर्फ का द्रवणांक एवं हिमांक होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, रिएक्टर में नियंत्रक छड़ के रूप में प्रयोग किसका होता है? जिसका उत्तर है कैडमियम एवं बोरान छड़ का, ठीक है, कैडमियम या बोरान छड़ का।
अगला क्वेश्चन है, अर्धचालक का उदाहरण है, उत्तर है कार्बन, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम, ठीक है। अर्धचालक का उदाहरण क्या है? कार्बन, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कांच में किस रंग का वेग सबसे अधिक तथा कम होता है? उत्तर है क्रमशः लाल और बैगनी। कांच में किस रंग का वेग सबसे अधिक होता है? लाल रंग का, जबकि सबसे कम होता है बैगनी का। दोस्तों मैं आपको बता दूं, कभी यहाँ पे इजी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, लेकिन अभी कुछ देर बाद आपको जो आगे बढ़ेंगे तो टफ क्वेश्चन, जो हाई लेवल के क्वेश्चन है, वो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? जिसका राइट आंसर है आंवला। विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? आंवला। यहाँ पे क्वेश्चन है कि पानी में डूबा हुआ हवा का बुलबुला कैसा कार्य करता है? जिसका राइट आंसर अवतल लेंस की बात है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में गुर्दे का प्रमुख कार्य क्या है? तो इसका उत्तर है शरीर से बेकार द्रव्य को बाहर निकालना। मानव शरीर में गुर्दे का प्रमुख कार्य क्या है? शरीर से बेकार द्रव्य को बाहर निकालना। अगला क्वेश्चन है, किसकी कमी से रतौंधी होती है? उत्तर है विटामिन ए। अगला क्वेश्चन है, राइबोसोम पादप का भूमिगत प्रारूप है तना। अगला प्रश्न है, चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया? उत्तर है एडवर्ड जेनर ने। अगला क्वेश्चन है, शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी है? उत्तर है 206। अगला क्वेश्चन है, शरीर की सबसे लंबी अस्थि है? उत्तर है फीमर जांघ की हड्डी। अगला क्वेश्चन है, शरीर में सबसे मजबूत हड्डी है? उत्तर हो जाएगा जबड़े की हड्डी। अगला क्वेश्चन है, हृदय एक मिनट में धड़कता है? उत्तर है बहत्तर बार। हृदय एक मिनट में धड़कता है कितना? बहत्तर बार। नेक्स्ट है, खून का रंग लाल होता है? उत्तर है हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है, खून का रंग लाल होता है हीमोग्लोबिन के कारण। नेक्स्ट है, हीमोग्लोबिन यौगिक है? इसका उत्तर है प्रोटीन का। हीमोग्लोबिन किसका यौगिक है? प्रोटीन का। अगला, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल है? उत्तर है 120 दिन। अगला प्रश्न है, रुधिर का थक्का जमने में सहायक है? उत्तर है विटामिन के। रुधिर का थक्का जमने में सहायक है विटामिन के। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, रक्त समूह में सर्वदाता और सर्वग्राही हैं? उत्तर है ओ तथा ए बी। रक्त समूह सर्वदाता है वो है ओ तथा सर्वग्राही है ए बी। नेक्स्ट है, पित्त उत्पन्न होता है? उत्तर है यकृत में। नेक्स्ट है, स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है? उत्तर है वन ट्वेंटी बाई एट्टी। नेक्स्ट है, रक्त में अशुद्ध पदार्थों को अलग करता है? उत्तर है किडनी। रक्त से अशुद्ध पदार्थों को अलग कौन करता है? वृक्क यानी किडनी। अगला प्रश्न है, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है? उत्तर है तंत्रिका तंत्र की। शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है तंत्रिका तंत्र की। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोफोबिया संबंधित है? उत्तर है कुत्ते के काटने से। हाइड्रोफोबिया संबंधित है कुत्ते के काटने से। नेक्स्ट है, वायरोलॉजी संबंधित है विषाणुओं के अध्ययन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, खून का थक्का नहीं जमता हीमोफोलिया रोग में, ठीक है, हीमोफीलिया रोग में खून का थक्का नहीं जमता है। अगला क्वेश्चन है, ट्रेकोमा एवं ग्लूकोमा रोग संबंधित है आंख से। ट्रेकोमा एवं ग्लूकोमा रोग संबंधित है आंख से। अगला है, प्लाज्मोडियम परजीवी है? उत्तर है मलेरिया रोग का। प्लाज्मोडियम परजीवी है मलेरिया रोग का। अगला क्वेश्चन है, पोजिट्रॉन किसका प्रतिकरण है? उत्तर है इलेक्ट्रॉन का। पोजिट्रॉन किसका प्रतिकरण है? इलेक्ट्रॉन का। अगला क्वेश्चन है, जड़ों के रूपांतरण का उदाहरण है? उत्तर है मूली, गाजर और शकरकंद। जड़ों के रूपांतरण का उदाहरण है मूली, गाजर और शकरकंद। अगला क्वेश्चन है, तने के रूपांतरण का उदाहरण है आलू, अदरक तथा प्याज, ठीक है। जड़े के रूपांतरण का उदाहरण क्या क्या है? मूली, गाजर तथा शकरकंद, जबकि तने के रूपांतरण का एग्जाम्पल है आलू, अदरक तथा प्याज।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लौह की मात्रा सर्वाधिक होती है, पालक के पत्तों में लौह की मात्रा सर्वाधिक होती है। अगला है, स्वस्थ शरीर में खून की मात्रा होती है, तो इसका उत्तर है पाँच से छः लीटर। स्वस्थ शरीर में खून की मात्रा कितनी होती है? पाँच से छः लीटर। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा संतुलित होती है प्रकाश संश्लेषण द्वारा। अगला है, कवकों का अध्ययन कहलाता है, उत्तर है माइकोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, हड्डियों में मुख्यतः पाया जाता है कैल्शियम और फास्फोरस। हड्डियों में मुख्यतः पाया जाता है कैल्शियम और फास्फोरस। अगला है, मानव में गुणसूत्रों की संख्या होती है, उत्तर है छियालीस तेईस जोड़े, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है, उत्तर है अस्थिमज्जा में। रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है, उत्तर है अस्थिमज्जा में। नेक्स्ट है, इंसुलिन शरीर में बनती है, उत्तर है अग्नाशय द्वारा। इंसुलिन शरीर में बनती है अग्नाशय द्वारा। नेक्स्ट है, पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है, उत्तर है मस्तिष्क में। नेक्स्ट है, दो प्रमुख वंशानुगत रोग कौन से हैं? उत्तर है वर्णांधता एवं हीमोफीलिया, ठीक है। दो प्रमुख वंशानुगत रोग है वर्णांधता एवं हीमोफीलिया। नेक्स्ट है, थायरॉक्सिन हार्मोन स्रावित होता है, उत्तर है थायराइड ग्रंथि से। अगला है, थायरॉक्सिन हार्मोन स्रावित होता है थायराइड ग्रंथि से। अगला प्रश्न, मछलियाँ सांस लेती हैं, उत्तर है गिल्स द्वारा। मछलियाँ सांस लेती हैं गिल्स द्वारा। अगला क्वेश्चन है, विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है, उत्तर है गाजर। विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत कौन सा है? गाजर है। अगला, जठर रस में पाया जाता है, उत्तर है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। जठर रस में पाया जाता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। नेक्स्ट, लाइकेन में परस्पर सहजीवी मौजूद होते हैं, उत्तर है कवक और शैवाल, ठीक है। लाइकेन में परस्पर जो सहजीवी मौजूद होते हैं वो होते हैं कवक और शैवाल। अगला प्रश्न, लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा? उत्तर है टाइलिन, ठीक है। लार में पाया जाने वाला एंजाइम है टाइलिन। अगला प्रश्न, हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला तत्व है, उत्तर है लोहा। हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला तत्व है लोहा। नेक्स्ट है, प्रोटीन का पाचन होता है, उत्तर है छोटी आंत में, ठीक है। प्रोटीन का पाचन किसमें होता है? छोटी आंत में। नेक्स्ट है, भोपाल गैस कांड में रिसाव हुआ था, उत्तर है मिथाइल आइसोसाइनाइड का, ठीक है। भोपाल गैस कांड जो कि उन्नीस सौ चौरासी में होता है, इसमें रिसाव हुआ था मिथाइल आइसोसाइनाइड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला हीरा तथा काला शीशा कहलाते हैं, उत्तर है क्रम से कार्बोनेडो तथा और ग्रेफाइट। काला हीरा तथा काला शीशा कहलाते हैं क्रम से कार्बोनेडो और ग्रेफाइट। नेक्स्ट है, शरीर की सबसे छोटी अस्थि कौन सी है? तो इसकी उत्तर है स्टेपीज, जो कि कान में पाई जाती है, ठीक है। शरीर की सबसे छोटी अस्थि है स्टेपीज। नेक्स्ट, जीवन रक्षक हार्मोन कहते हैं, उत्तर है एड्रिनल हार्मोन को। जीवन रक्षक हार्मोन किसको कहते हैं? एड्रिनल हार्मोन को। अगला अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण अधिक होता है, उत्तर है लाल रंग के प्रकाश में। नेक्स्ट है, आत्महत्या की थैली कहलाता है, उत्तर है लाइसोसोम। आत्महत्या की थैली कहलाता है लाइसोसोम। नेक्स्ट है, द्रवित पेट्रोलियम गैस है, उत्तर है ब्यूटेन तथा प्रोपेन का मिश्रण, ठीक है। द्रवित पेट्रोलियम गैस क्या है? ब्यूटेन तथा प्रोपेन का मिश्रण। नेक्स्ट है, प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाता है, उत्तर है राइबोसोम, ठीक है। प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाता है राइबोसोम। नेक्स्ट है, डीएनए और आरएनए है, इसका उत्तर है न्यूक्लिक अम्ल। डीएनए और आरएनए क्या है? न्यूक्लिक अम्ल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो इसका आंसर है थर्टी।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर है लगभग छः सौ उनतालीस। शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी है? लगभग छः सौ उनतालीस। नेक्स्ट है, शरीर का सबसे कठोरतम तत्व है? उत्तर है एनामिल। शरीर का सबसे कठोरतम तत्व क्या है? एनामिल है। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा पक्षी? उत्तर है शुतुरमुर्ग। सरकार संसार का सबसे बड़ा पक्षी क्या है? शुतुरमुर्ग है। नेक्स्ट है, खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? इसका उत्तर है आठ। खोपड़ी में टोटल कितनी अस्थियां होती हैं? आठ। नेक्स्ट है, जीन के संश्लेषण से संबंधित व्यक्ति है? उत्तर है हरगोविंद खुराना। अगला प्रश्न है, संसार का सबसे छोटा पुष्प? उत्तर है वुल्फिया। अगला प्रश्न है, पुरुष जीन संगठन होता है? उत्तर है एक्स वाई। अगला है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन मिलती है? उत्तर है जल से। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन मिलती है जल से। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस है? उत्तर है सी ओ टू। नेक्स्ट है, मधुमेह रोग होता है? उत्तर इंसुलिन की कमी से। अगला प्रश्न है, पौधे का मुख्य प्रकाश संश्लेषी अंग है? उत्तर है पत्ती। अगला है, ब्रोंकाइटिस एक रोग है? उत्तर है फेफड़े का। अगला प्रश्न, एक लड़का अपने पिता से क्रोमोसोम पाता है? उत्तर है बाईस प्लस वाई। नेक्स्ट है, यूरिया अधिकतम मात्रा में पाई जाती है? उत्तर है मूत्र में। अगला प्रश्न है, पेप्सिन का उदाहरण है? उत्तर है एंजाइम में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दूध में विटामिन नहीं पाया जाता है तो विटामिन सी दूध में नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, टॉक्सिन है एक, एक जहरीला पदार्थ है। अगला क्वेश्चन है, एंजाइम की रचना होती है? उत्तर है अमीनो अम्ल से। एंजाइम की रचना होती है अमीनो अम्ल से। अगला है, फलों और सब्जियों में नहीं होता है? उत्तर है विटामिन डी। फलों और सब्जियों में नहीं होता है विटामिन डी। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया का परजीवी है? उत्तर है मादा एनाफिलीज मच्छर। मलेरिया का परजीवी क्या है? मादा एनाफिलीज मच्छर। अगला क्वेश्चन है, मानव मूत्र में उत्सर्जित होता है? उत्तर है विटामिन सी। अगला प्रश्न, दूध में उपस्थित प्रोटीन है? उत्तर है केसीन। दूध में उपस्थित प्रोटीन है केसीन। अगला क्वेश्चन है, मेढक के हृदय में होते हैं? उत्तर है तीन भाग। मेढक के हृदय में होते हैं तीन भाग। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथि है? उत्तर है पिट्यूटरी। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? उत्तर है कैल्शियम। अगला क्वेश्चन है, कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ है? इसका आंसर हो जाएगा कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ है, इसका आंसर है डीएनए। अगला अनुवांशिकता के नियम के जन्मदाता कौन है? उत्तर है ग्रेगर मेंडल। अनुवांशिका के नियम के जन्मदाता कौन है? Gregor Mendel. अगला क्वेश्चन, किसान का परम सहायक है? उत्तर है केंचुआ। नेक्स्ट है, कोशिका शब्द का निर्माण किया था? उत्तर है रॉबर्ट ब्राउन ने। अगला प्रश्न, सबसे बड़ा तथा सबसे सबसे बड़ा फल तथा पुष्प है? तो सबसे बड़ा जो फल है वो है आर्किडस तथा सबसे बड़ा पुष्प है रेफ्लेसिया। अगला क्वेश्चन है, अमरूद, अंगूर, शरीफा तथा टमाटर के खाने योग्य भाग क्या है? तो यह है फल भित्ति। अगला है, आम, पपीता तथा बेर के खाने योग्य भाग हैं? उत्तर है मध्य फल भित्ति। अगला क्वेश्चन है, अदरक तथा आलू के खाने योग्य भाग हैं? उत्तर है तना। अगला है, मानव शरीर की जल की मात्रा शरीर के भार का सेवन परसेंट।
अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? उत्तर है तेरह सौ पचास ग्राम। अगला प्रश्न है, ऊँट का गर्भावधि काल है? उत्तर है तीन सौ बीस से तीन सौ पचास दिन। अगला क्वेश्चन है, गाय तथा भैंस का गर्भावधि काल है? उत्तर है दो सौ अस्सी तथा तीन सौ दिन। ठीक है, गाय तथा भैंस का गर्भावधि काल कितना है? गाय का होता है दो सौ अस्सी तक, भैंस का तीन सौ दिन। अगला है, पैतृकता सिद्ध करने में सहायक है? उत्तर है डीएनए और फिंगर प्रिंटिंग। पैतृकता सिद्ध करने में सहायक है डीएनए और फिंगर प्रिंटिंग। नेक्स्ट, दूध में पाई जाने वाली शर्करा है? उत्तर है लैक्टोज। दूध में पाई जाने वाली शर्करा है लैक्टोज। नेक्स्ट, मूत्र का निर्माण होता है? उत्तर है वृक्क में। अगला क्वेश्चन है, सबसे लंबा कृमि वर्म होता है? उत्तर है टेप वर्म। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष मात्रा का? उत्तर है दूरी का। अगला क्वेश्चन है, कपड़ा सुखाने तथा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन कार्य करती है? उत्तर है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर। नेक्स्ट है, समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब होता है? उत्तर है काल्पनिक वस्तु के बराबर तथा उल्टा। अगला प्रश्न है, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य होती है? उत्तर है उनतालीस सौ एंगस्ट्रम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम के बीच। अगला क्वेश्चन है, वायु तथा निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिकतम होती है? उत्तर है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर सेकेंड। अगला क्वेश्चन, ठोसों में ऊष्मा का संचरण होता है? उत्तर है चालन विधि द्वारा। ठीक है, ठोसों में ऊष्मा का संचरण किसमें होता है? चालन विधि द्वारा। अगला क्वेश्चन है, कान पर ध्वनि का प्रभाव रहता है? उत्तर है एक बटे दस सेकेंड। नेक्स्ट है, प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच की न्यूनतम दूरी होनी चाहिए? उत्तर है सत्रह मीटर लगभग। अगला क्वेश्चन है, अनुदैर्ध्य तथा अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है? उत्तर है इसका कम से ध्वनि तरंग तथा प्रकाश तरंग। ठीक है, अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है ध्वनि तरंग, जबकि अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है प्रकाश तरंग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सेकंड लोलक का आवर्तकाल होता है? उत्तर है दो सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोलक का आवर्तकाल निर्भर करता नहीं करता? उत्तर है द्रव्यमान पर। लोलक का आवर्तकाल निर्भर नहीं करता द्रव्यमान पर। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, इसलिए मैं ये टोटल इसमें दो सौ क्वेश्चन बता रहा हूँ और मैं आपको जो तो पांच पार्ट में बताऊँगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और बहुत लंबी वीडियो जो तो अच्छी नहीं रहेगी, बोरिंग लगेगी, इसलिए मैं पांच पार्ट्स में आपको बताऊंगा। आप लोग कमेंट जरूर करिएगा कि वीडियो आपको कैसे लगा, पहला पार्ट आपको कैसा लगा। तो यदि आप लोग दस हज़ार लाइक्स का इस वीडियो में टारगेट रखते हैं, यदि आप लोग दस हज़ार लाइक कर देंगे फटाफट, तो मैं इसका नेक्स्ट पार्ट जो है तो अभी कल ही अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट पार्ट यदि कंटिन्यू रखना है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस चैनल पर पहली बार भी चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मिलती रहे नोटिफिकेशन। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, जितने भी व्हाट्सएप में स्टडी ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है, उसमें ज़रूर शेयर करिए। और आप हमारे Facebook page को Like कर लें और Online Study Point ऑफिशियल के नाम से Facebook page है, साथ ही Instagram पे भी follow कर सकते हैं। ठीक है, और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।